Hello friends, welcome to Constance Mind. मैं हूं दीपक। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CUET PhD admission से जुड़ी बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी लखनऊ की अपडेट पर। ठीक है, तो CUET जो PhD एडमिशन है वो 2023 से कॉमन एंट्रेंस टेस्ट चार यूनिवर्सिटी के लिए स्टार्ट हुआ था, BBAU और BHU और JNU तथा DU। ठीक है, इन चार यूनिवर्सिटी के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट NTA ने कराया था। ठीक है, जिसमें कि BHU की प्रोसेस अभी बाकी है, JNU की लगभग लगभग कंप्लीट हो गई है और DU की भी लगभग लगभग कंप्लीट हो रही है। तो इन दोनों यूनिवर्सिटी का जो है PhD का इंटरव्यू तक का प्रोसेस जो है या तो चल रहा है या तो कंप्लीट हो चुका है। BBAU के लिए अब लिस्ट आ चुकी है। BBAU ने कल जो है इंटरव्यू के लिए सिलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट लगभग अड़तीस सब्जेक्ट से डिक्लेयर कर दी। ठीक है, इसमें जो जो कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हुए हैं उनको इंटरव्यू देने जाना है और रिसर्च प्रपोजल के साथ। तो इससे जुड़ी जो इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस है उस पर इस वीडियो में बात करेंगे। और BHU से जुड़ी, क्योंकि BHU में RAT exam हो चुका है, ठीक, अब उसके बाद जो आगे की अपडेट है वो धीरे धीरे कंप्लीट होगी, तो अगले एक हफ्ते में उसकी भी अपडेट जल्दी कुछ ना कुछ मिल जाएगी। ठीक है, BHU की अपडेट जल्दी मिल जाएगी, उस पर अभी बात नहीं करते हैं। आज हम बात करेंगे BBAU पर। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इसमें हम सारी गाइडलाइंस BBAU की इंटरव्यू की डिस्कस करेंगे। और दोस्तों, आप सभी को एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे दें, अगर आप PhD entrance exam देते रहते हैं, आप PhD admission की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप हमारे PYQ जो कलेक्टेड PYQ हैं उसे ले सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सभी सब्जेक्ट का Research Methodology के साथ PDF format में एक हज़ार से भी ज़्यादा MCQ का लगभग पिछले सात पिछले 5 वर्ष का PYQ है और इसे आप आंसर की के साथ ले सकते हैं। हम NTA PhD entrance exam की Research Methodology की भी जो क्वेश्चन है उसको प्रिपेयर कर रहे हैं, जल्दी आपको प्रोवाइड करेंगे। तो दोस्तों, ये है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट, सेंट्रल यूनिवर्सिटी, और ये यूपी के लखनऊ में है। ठीक है, ये लखनऊ में यूनिवर्सिटी है। और आप सभी को बता दें कि कुछ लोग बहुत कंफ्यूज भी थे जो बाहर के हैं कि उत्तर प्रदेश में अभी तो एप्लीकेशन चल रहा है लखनऊ यूनिवर्सिटी का, तो बता दें आपको कि ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी, और एक है लखनऊ यूनिवर्सिटी के नाम से, और ये जो यूनिवर्सिटी है वो है उत्तर प्रदेश की एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी। ठीक है, तो ये स्टेट यूनिवर्सिटी है, ये है BBAU सेंट्रल यूनिवर्सिटी। ठीक, तो इसका जो लखनऊ यूनिवर्सिटी स्टेट यूनिवर्सिटी है इसका एप्लीकेशन चल रहा है, इकतीस जनवरी इसकी लास्ट डेट है, अभी दो दिन का समय है, अब आप आवेदन इसमें कर सकते हैं। अभी यहाँ पर जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है इसमें आप जब नीचे आओगे तो यहाँ पर अट्ठाईस जनवरी की अपडेट दिखेगी, PhD admission and counselling, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। तो ये आप देख सकते हैं, ये है सब्जेक्ट्स की लिस्ट। इसमें लगभग 38 कुल सब्जेक्ट्स हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कुल 36, सॉरी 36 सब्जेक्ट्स हैं कुल, जिसमें कि लिस्ट आ चुकी है। ये किस चीज़ की लिस्ट है? तो ये इंटरव्यू के लिए सिलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट है। जो ये व्यू का बटन है इसी पर आप क्लिक करके देखेंगे सभी सब्जेक्ट का। जैसे मान लीजिए हम आपको यहाँ पर मैथमेटिक्स का दिखा देते हैं। तो जैसे ही आप मैथमेटिक्स का लिस्ट डाउनलोड करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैथमेटिक्स का डिटेल्स है। Department of mathematics, PhD mathematics programme, category unreserved SC ST and EWS, इन सब का जो है ये लिस्ट आया है। और यहाँ पर लिखा गया the merit list, the merit declared is the list of all candidates who have opted for BBAU Lucknow and completed the registration process on और before the last date of registration. यानी कि जिन्होंने BBAU के लिए अप्लाई किया था उन लोगों का यहाँ पर लिस्ट आया हुआ है। All applicants are advised to go through the PhD brochures, admission brochure and admission policy. ये डिटेल्स लेने के लिए आप ये देखेंगे। और यहाँ पर कहा गया है candidate are advised to strictly follow the admission procedure and stuck of the deadline. And यहाँ पर कहा गया है कि candidates will be called in ratio of one five, one ratio five for presentation या इंटरव्यू बिफोर द डीआरसी। यानी कि एक सीट पर 5 कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा, ठीक, एक बार में 5 कैंडिडेट्स को एक सीट पर बुलाया जाएगा। ये यहाँ पर इंटरव्यू प्रेजेंटेशन की गाइडलाइंस है, एक बार में 5 कैंडिडेट्स को। उसके बाद पांचवा पॉइंट है student will be inform through email and notification on university website regarding the date of DRC. यानी कि जो डीआरसी यानी कि डिपार्टमेंट रिसर्च कमेटी जो है, जो इंटरव्यू प्रेजेंटेशन कराएगी, उसका डेट जो है यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर नोटिफिकेशन के माध्यम से या ईमेल के माध्यम से, दोनों माध्यम से आपको प्राप्त हो सकता है। और ये किन्हें प्राप्त होगा ईमेल, तो उनकी लिस्ट यहाँ पर आ चुकी है। यहाँ पर उन्हीं कैंडिडेट्स को ये ईमेल और इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। उसमें यहाँ पर नाम दिया गया है, जैसे कि नाम और आपका जेंडर, आपकी कैटेगरी और साथ में father name, reference number and marks. और उसके बाद ये रिमार्क बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, एलिजिबल अगर लिखा है तो आप यहाँ पर इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हो, अगर नॉट एलिजिबल लिखा है तो आप नहीं जा सकते इंटरव्यू में, ठीक है। तो लगभग सबके सामने एलिजिबल लिखा है और यहाँ पर कुछ लिस्ट है जिसमें नंबर 192 स्कोर हुआ है लेकिन नॉट एलिजिबल लिखा गया है। ये कुछ कमी रही होगी तभी ये नॉट एलिजिबल लिखा गया है। तो अगर आपके एप्लीकेशन फॉर्म में, डॉक्यूमेंट्स में कोई एरर है तो ही आप नॉट एलिजिबल रहेंगे। बाकी जो कट ऑफ है यहाँ पर लगभग 180, यहाँ पर आप देख सकते हो 180 तक के कैंडिडेट्स को यहाँ पर बुलाया गया है। जो 180 नंबर स्कोर किए हैं उनको यहाँ पर लगभग बुलाया गया है। बाकी 180 के नीचे के कैंडिडेट्स यहाँ पर सभी नॉट एलिजिबल हैं, ठीक। तो ये आप देख सकते हैं 180 तक बुलाया गया है और बीच में कुछ लोग ऐसे नॉट एलिजिबल हैं, मान लीजिए उनका कोई एरर होगा इसलिए, तो एप्लीकेशन में एरर होने से भी नॉट एलिजिबल हो सकते हैं आप। तो ये मान लीजिए मैथमेटिक्स की लिस्ट थी। तो आप इसी तरह हर एक सब्जेक्ट्स का अपनी अपनी जो आपका सब्जेक्ट है उसकी लिस्ट देख सकते हैं। और अगर आपका नाम है, आप एलिजिबल हैं, तो इंटरव्यू की डेट्स को आप ध्यान दीजिएगा। अभी डेट डिक्लेयर नहीं हुई है। ये जो इंटरव्यू की डेट्स है वो आपको साइट पर नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलेगी और आप ईमेल भी चेक कीजिएगा, आपको ईमेल भी आएगी अगर आप इस लिस्ट में हैं तो, ठीक। तो ये जो टोटल सब्जेक्ट्स हैं इसका आप लिस्ट देख लीजिएगा। हम एडमिशन पॉलिसी इंटरव्यू के बारे में डिटेल्स आपको देते हैं। तो दोस्तों ये है भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी की एडमिशन की पॉलिसी, ठीक है, कि यहाँ पर किस तरह से एडमिशन है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर सीधा कहा गया है कि एडमिशन जो है यहाँ पर CUET PhD entrance exam के माध्यम से हुआ है, ठीक है। यानी कि जो कैंडिडेट्स यहाँ पर CUET PhD entrance exam दिए हैं, यहाँ पर सीधा लिखा गया है ना, the admission PhD program in based in Baba Saheb Bhimrao Ambedkar University Lucknow will be governed by admission policy तेईस चौबीस। The admission to the PhD program will be made through university Samarth portal based on CUET PhD entrance exam only. यानी कि जो भी कैंडिडेट इस एंट्रेंस एग्जाम को दिए हैं, यही एंट्रेंस एग्जाम क्वालिफाइंग था। इसी एंट्रेंस एग्जाम जो एनटीए ने कंडक्ट कराया था, अगर आपने ये दिया है तो आप इसी एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू यहाँ पर एडमिशन पाएंगे, ठीक। द उसके बाद यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दिया गया है आगे कि एडमिशन में वेटेज किस तरह से है। तो आपने जो एंट्रेंस एग्जाम दिया था उसका 70% वेटेज था। नेशनल लेवल टेस्ट आपने जो दिया वो 70% वेटेज था एंड इंटरव्यू जो है इसका 30% वेटेज है, ठीक है। तो जो यहाँ पर फाइनल शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट्स की मेरिट बनेगी, मेरिट ऑफ मार्क्स, वो 70% तो आपका हो गया नेशनल लेवल टेस्ट का एंड इंटरव्यू का 30%। तो नेशनल लेवल टेस्ट तो आपने दे दिया, अब इंटरव्यू की बारी है। तो इंटरव्यू जो है वो 30 मार्क्स का है, यानी कि 30% है। तो इसे देखते हैं यहाँ पर जो ये इंटरव्यू 30 मार्क्स का वो कैसे डिवाइड होगा। तो सबसे पहले 5 मार्क्स तो, आ, तो, तो सबसे पहले 5 मार्क्स तो आपका एकेडमिक का रहेगा, और जिसमें कि बैचलर का 2 मार्क्स एंड मास्टर्स का 3 मार्क्स, और ये जो है अगर आपका 4 ईयर का बैचलर है तो इसका आपका 5 मार्क्स रहेगा। इसमें बैचलर डिग्री में आपको 2 मार्क्स मैक्सिमम मिलेंगे और मास्टर डिग्री में 3 मार्क्स मैक्सिमम मिलेगा, और अगर आपका 4 ईयर बैचलर है तो आपका 5 मार्क्स मैक्सिमम मिलेगा, इसी के अंदर आपको मिलेगा। अब बी पॉइंट है कि 10 मार्क्स, ये 10 मार्क्स आपका फेलोशिप के वेटेज का है, यानी कि आपका अगर जेआरएफ या जेआरएफ के इक्विवेलेंट कोई नेशनल लेवल फेलोशिप है तो आपको पूरे 10 मार्क्स में से मिलेगा। और अगर आपका जेआरएफ नहीं है, आप एमफिल प्लस नेट वाले हैं तो आपको टोटल 7 मार्क्स में से मिलेगा। और अगर मान लीजिए आप एमफिल या नेट है, मान लीजिए आपका एमफिल नहीं है, सिर्फ नेट ही है, या नेट नहीं है सिर्फ एमफिल ही है, तो आप 5 मार्क्स में रहेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका 5 मार्क्स ए का और 10 मार्क्स बी का, तो 5 ये हो गया, 10 ये हो गया। अब अगला जो 10 मार्क्स है वो आपका है पर्सनल इंटरेक्शन का, ठीक। पर्सनल इंटरेक्शन में आपका वाइवा हो सकता है, ठीक है, और प्रेजेंटेशन भी हो सकता है। इसका आपका कितना रहेगा, ये 10 मार्क्स होगा। तो इसी 10 मार्क्स में आपके वाइवा और प्रेजेंटेशन के मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। जो आप डीआरसी यानी कि जो डिपार्टमेंट रिसर्च कमेटी रहेगी उसके सामने जब आप जाएंगे तो वो आपको इस 10 मार्क्स में आपको इवेल्युएट करेगी। और ये 5 मार्क्स तथा 10 मार्क्स, 10 मार्क्स आपका वेटेज का हो गया जेआरएफ या नेट का, एमफिल का, 5 मार्क्स आपका हो जाएगा एकेडमिक का, ठीक। और यहाँ पर 5 मार्क्स अभी बचता है जो, वो आपका है रिसर्च प्रपोजल का। बिना रिसर्च प्रपोजल के आप यहाँ पर नहीं जा सकते हैं, तो इसका 5 मार्क्स है। इसलिए रिसर्च प्रपोजल बहुत अच्छे से बनाइएगा, बहुत अच्छे से ले जाइएगा सिस्टमेटिक ढंग से, तभी आपको ये 5 मार्क्स पूरे मिल सकते हैं। अगर ये मार्क्स आपको 5 में से 4 मिल जाता है रिसर्च प्रपोजल का तो भी बेटर है, आपके जो फाइनल मेरिट बनेगी उसमें ये मार्क्स जुड़ेंगे तो आपकी मेरिट हाई जाएगी, तो एडमिशन के चांसेस ज़्यादा बनेंगे। यहाँ पर कहा जाए चौथा point, on being called for interview the candidate shall have to submit the self attested copies of following documents और on before last date prescribed by DRC for the purpose. तो जब डीआरसी लास्ट डेट डिक्लेयर करेगी, आपसे डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने को कहेगी, तो आप ये सारे सेल्फ अटेस्ट कॉपी सबमिट करेंगे। Mark sheet, grade sheet of qualifying degree courses और character certificate from last attended institute, universities, ये ओरिजिनल में रहेगा। ये तो आपका सेल्फ अटेस्ट रहेगा मार्कशीट का, लेकिन ये ओरिजिनल में रहेगा।
माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपका ओरिजिनल रहेगा जिस यूनिवर्सिटी से आपने पिछला अपना कोर्स किया है। डी, अगर आप S C S T W S P W D के कैंडिडेट्स हैं तो इसका सर्टिफिकेट कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से रहेगा सेल्फ अटेस्ट में। और यहाँ पर पांचवा पॉइंट है कि candidate shall bring the original certificate relevant documents for verification along with self attested copies. सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको उसका कॉपी भी करा लेना है, ओरिजिनल दोनों लेके जाना है, और कॉपी जो रहेगा वो सेल्फ अटेस्ट में रहेगा। सेल्फ अटेस्ट का मतलब ये होता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स की एक फोटो कॉपी निकलवाइए, उस पर आप अपनी साइन नीचे कीजिए, यही सेल्फ अटेस्ट है, ठीक। उसके बाद यहाँ पर अट्ठारहवां पॉइंट है, the entrance exam marks of PhD shall be used for shortlisting candidates to be called for interview. यानी कि जो इंटरव्यू की लिस्ट आई है वो एंट्रेंस एग्जाम मार्क्स के थ्रू शॉर्टलिस्ट किया गया है कैंडिडेट को। अब जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स हैं for PhD admission will have to appear for an interview along with six copies of their research proposal. आपने ये ध्यान से पढ़ना है, along with six copies of their research proposal in about minimum 500 words and maximum 2500 words on dates notified by the university. तो इंटरव्यू के लिए जब आपकी डेट्स आएगी तो आपको अपने रिसर्च प्रपोजल को ले जाना है। बाकी डॉक्यूमेंट्स तो आप दो दो कॉपी करा लीजिएगा, लेकिन ये जो आपका रिसर्च प्रपोजल है यहाँ पर कहा जा रहा है along with six copies of research proposal, तो इस रिसर्च प्रपोजल को आपको छः कॉपी में रखना है, ठीक है। सिक्स कॉपीज़ का आपका रिसर्च प्रपोजल यहाँ पर कहा जा रहा है, तो आप इतना लेके जाएंगे। अभी लोग क्या करेंगे उसका ये जाने। आपका रिसर्च प्रपोजल मिनिमम 500 वर्ड्स का होना चाहिए और मैक्सिमम टू फाइव टू फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो यानी कि आप अगर हज़ार पंद्रह सौ भी रखेंगे तो चलेगा, ठीक है। पच्चीस सौ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पाँच सौ से कम नहीं होना चाहिए। Without research proposal the candidates will not be interviewed, ठीक है। तो रिसर्च प्रपोजल आप जरूर ले जाइएगा। अब हम आपको बताते हैं कि रिसर्च प्रपोजल जो है ये आप कहाँ से जस्टिफाई करेंगे, कहाँ से आप पूछेंगे कि क्या मेरा रिसर्च प्रपोजल सही है कि नहीं। तो आप अपने रिसर्च प्रपोजल को खुद से वेरीफाई कर सकते हैं, क्योंकि कैसे करेंगे आप, तो किसी दूसरे का रिसर्च प्रपोजल आप देख के अपने रिसर्च प्रपोजल को वेरीफाई कर सकते हैं। आप सीधा चले जाइएगा शोध गंगोत्री पोर्टल पर, ये यूजीसी का ऑफिशियल पोर्टल है शोध गंगोत्री। यहाँ पर जाके अपने सब्जेक्ट सर्च कीजिएगा, आपको बहुत सारे रिसर्च प्रपोजल मिलेंगे, उसे आप डाउनलोड करके एक एक करके पढ़ लीजिएगा, कैसे रिसर्च प्रपोजल वो बना है, कैसे उसमें पॉइंट्स ऐड हुए हैं, किस पेज पे कितनी तरीके, किस तरह से फ्रंट पेज बना है, सब कुछ आप देख लीजिएगा। और फिर आप एक अपने आप को वेरीफाई करेंगे, जस्टिफाई करेंगे कि हमारा रिसर्च प्रपोजल किस हद तक सही है, ठीक है। और बाकी पॉइंट्स यूनिवर्सिटी भी लिस्ट डिक्लेयर करती है कि इतने इतने पॉइंट होने चाहिए, तो इस तरह से आप देख लीजिएगा। इंटरव्यू कब तक होगा, तो इंटरव्यू आपका जो है वो फरवरी में स्टार्ट हो जाएगा और फरवरी में आपका हो सकता है फर्स्ट वीक में ही डेट वगैरह आ जाए, फर्स्ट वीक में ही डेट आ सकती है, या अगले तीन चार दिन या एक हफ्ते में डेट आ जाएगी कि कब आपका इंटरव्यू होगा, और दस से पंद्रह दिन, पंद्रह दिन तक आपकी डेट पड़ सकती है, तो आप बिल्कुल अच्छे से प्रिपेयर हो जाइए, ठीक है। तो ये थी BBAU की अपडेट, BHU की अपडेट जैसे ही आएगी आपको बताएंगे। अगर आप चैनल पर हमारे नए हैं तो अपना सपोर्ट जरूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।